नमस्कार बच्चों, मैं Dr.Sunita Kamal, S P C government college Ajmer. बच्चों, आज जो आपके भारतीय संस्कृति के इतिहास में जो वीडियो बनने जा रहा है वो है तुलसीदास जी पर आधारित है, गोस्वामी तुलसीदास। मध्ययुगीन भारतीय संस्कृति के प्रतिनिधि और सबसे अधिक प्रसिद्ध प्रभावशाली कवि गोस्वामी तुलसीदास जी हुए। तुलसीदास का समय आविर्भाव जब हुआ उस समय जनजीवन पर अत्याचार का साम्राज्य छाया हुआ था। जनता आविर्भाव और निष्क्रियता में थी। अतः गोस्वामी कट्टरता की श्रृंखलाओं को शिथिल करते हुए लोक कल्याण और मर्यादा का संदेश लेकर के अवतरित हुए। तुलसीदास जी के जीवन के विषय में ठीक ठाक जानकारी नहीं मिलती, किंतु कहा जाता है कि तुलसीदास मुगल सम्राट मुगल सम्राट अकबर के समकालीन थे। इनकी जन्म तिथि के विषय में विद्वानों में बहुत अधिक मतभेद है। आप देखिए कि तुलसीदास जी एक महान कवि होने के साथ साथ एक महान संत भी थे। उनके द्वारा लिखित सुविख्यात ग्रंथ रामचरितमानस तो उनकी कीर्ति का स्तंभ है, जिसने भारतीयों के हृदय पर बहुत अधिक प्रभाव डाला। और तुलसी का साहित्य जो है वो भक्ति मार्ग की राम भक्ति शाखा के कवि थे। उन्होंने हिंदी साहित्य में सभी शैलियों में रचना की। अब देखिए कि इनमें उनके जो प्रमुख प्रामाणिक ग्रंथ हैं वो इस प्रकार से हैं। उनमें सबसे पहला प्रामाणिक ग्रंथ जो है वो है रामचरितमानस। रामचरितमानस तुलसी की सबसे सर्वश्रेष्ठ रचना है, जिसने तुलसी को सदा के लिए अमर बना दिया। भाव, भाषा, प्रबंध, कौशल, अलंकार योजना सभी दृष्टियों से रामचरितमानस हिंदी साहित्य का एक अद्वितीय ग्रंथ है। रामचरितमानस सात खंडों में विभाजित है, जिसमें मर्यादा पुरुषोत्तम राम का विस्तृत चित्रण किया गया है। अब आप देखिए, मैंने आपको पिछला वीडियो बताया था, रामायण पर आधारित था, तो वही वर्णन जो है रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने किया है। इसमें उन्होंने अपने पात्रों के माध्यम से विभिन्न आदर्श उपस्थित किए हैं। राजा के रूप में दशरथ और जनक, माता के रूप में कौशल्या और सुमित्रा, पुत्र के रूप में राम लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न, स्त्री के रूप में सीता, शत्रु के रूप में रावण और मित्र के रूप में सुग्रीव और देशद्रोही के रूप में विभीषण और सेवक के रूप में हनुमान का चरित्र चित्रण आप देखिए पूरी रामायण की रचना इसके अंतर्गत है कि इसमें इन्होंने इस ग्रंथ में सफलतापूर्वक इन सब का अपना अलग अलग विवरण प्रस्तुत किया है कि कौन आदर्श राम था, कौन आदर्श पिता था, कौन आदर्श पुत्र था और किस, कौन देशद्रोही था और कौन जो था वो राम रावण, राम का मित्र था, कौन रावण का दुश्मन था। इस महाकाव्य में जैसा आदर्श और उदात्त चरित्र चित्रण हुआ है वैसा और कहीं मिलना बहुत ही मुश्किल है। चरित्र चित्रण के दृष्टिकोण से आदर्श ग्रंथ है, वहाँ समन्वय के दृष्टि से भी एक महान ग्रंथ है। शिव पार्वती राम की स्तुति एकता स्थापित करने का भी इन्होंने वैष्णव मतों में गोस्वामी जी ने प्रयास किया है। और इसी प्रकार भक्ति और ज्ञान का, भाषा और संस्कृति का इन्होंने तुलसी का ये संपूर्ण काव्य डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के शब्दों में समन्वय की विराट चेष्टा है। साहित्य की दृष्टि से भी एक बहुत ही आदर्श महाकाव्य है। इसी प्रकार से हिंदू समाज में जितना ये ग्रंथ जितना आदरणीय है उतना ईसाइयों में बाइबल और मुस्लिम समाज में कुरान। अब इसके बाद रामचरितमानस के बाद विनय पत्रिका, ब्रज भाषा में लिखा हुआ यह है मुक्तक काव्य है। इसमें अनेक राग रागनियों और बंधे विनय संबंधी पद हैं। ये भक्ति रस की एक बहुत ही अधिक उत्कृष्ट कृति, भक्ति रस की उत्कृष्ट कृति है। इसके अतिरिक्त गीता कवितावली ये एक मुक्तक काव्य है जिसमें गोस्वामी जी ने अपने इष्ट देवता राम का मार्मिक ढंग से स्तुति गान किया है। ये भी आपके दो नंबर का प्रश्न आ सकता है। गीतावली, कवितावली के बाद गीतावली, ये तुलसी का एक सुंदर गीति काव्य है जिसमें ब्रज भाषा के गीतों में रामचरित का सुंदर वर्णन है। इसके अलावा दोहावली, दोहावली में दोहों के रूप में राम भक्ति है। रामाज्ञा प्रश्न, इसमें सात सर्ग हैं। राम कथा का दोहों में वर्णन है। फिर है राम लला नहचू, इसमें पूर्वी अवधि में राम कथा संबंधित कुछ छंद हैं। कृष्ण गीतावली, इसमें ब्रज भाषा में कृष्ण चरित्र का वर्णन है। वैराग्य संदीपनी में छंद हैं। पार्वती मंगल में शिव पार्वती के विवाह का वर्णन है। और जानकी मंडल में, जानकी मंगल में ब्रज भाषा में राम सीता के विवाह का वर्णन किया गया है। महान लोकनायक तुलसी थे, संस्कृति के रक्षक और समाज संस्कृति के रक्षक होने के साथ साथ महान समाज सुधारक भी थे और हम कहें तो समन्वयकारी संत भी थे। सारांश रूप में गोस्वामी तुलसीदास जी महान भक्त, महान कवि, भारतीय संस्कृति के रक्षक, समाज सुधारक भी थे।
इस प्रकार से तुलसीदास जी का वर्णन जो यही कारण है कि तुलसीदास जी की भावना में रचनाओं का पठन पाठन आज प्रत्येक, लगभग प्रत्येक हिंदू परिवार में होता है और समाज में इनका नाम बहुत ही आदर के साथ में लिया जाता है। धन्यवाद।